हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं जाब गुष्राद और मध्यप्रदेश जैसे प्रभावित राज्यों में टिड्डियों पर नियंत्रन पानी की कारवाई में तेजी लाएं आज तक के टिड्डी दल राजिसान के बाड में जोदपूर, नागोर, बिकानेर, गंगानगर, हनुमानगर, सीकर, जैपूर जिलो और मध्यप्रदेश के सतना, गौलियर, सीधी, राजकर, बैतुल, देवास, आगर मालवा जिलो में सक्रिया है वर्तमान में 200 टिड्डी सरकल काराल है, LCO प्रभावित राजियो के जिला प्रशासन और कृशी फील्ड मशीनरी के साथ तालमिल कायम करते हुए सर्वक्षन और नियंतरन कारे कर रहे हैं अब तक राजिस्तान के 21 जिलो, मद्यप्रदेश के 18 जिलो, पंजाब के 1 जिले और गुजरात के 2 जिलो में तिड्डी नियंतरन कारे किया गया है अनुसोचे त्रेकिस्तानी शेत्रों से परे टिड्डियों पर प्रभावित रूप से नियंतरन पाने के लिए राजिस्तान के अजमेर, चितोरगर और दोसा, मद्यप्रदेश के मंसौर, उज्जेन और शिफपुरी तथा उत्तर प्रदेश के जासी में अस्थाई नियंत पाने के कारवाई की गई है। टिड्डियों पर प्रभावी रूप से नियंतरन पाने के लिए कीट नाशकों के छड़काफ के लिए 89 तमकल गाडियां, 120 सरवक्षन वाहनों, छड़काफ करने वाले उपकर्णों और 810 हेक्टर मांटेट्स प्रेयर युक्त 47 नियंतरन वा इने से मांसून के आगवन के साथ ग्रिश्मकाली इन प्रजनन के लिए प्रवेश करते हैं। इस वर्ष हाला कि इन हॉपर और गुलाबी रंगी टिड्डियों का प्रवेश समय से काफी पहले हो गया। जिसकी बज़ा पाकिस्तान पिछले सीजन में टिड्डियों की अव प्रवेश्क उची उड़ान भरते हैं और पाकिस्तान की तरफ से आने वाली पश्चिमी हवाओं के साथ एक दिन में एक स्थान से दूसरे स्थान तक की लंबी दूरी तै करते हैं। इन में से अधिकांज गुलाबी अप्रिवेश्क रात को पेड़ों पर ठैरते हैं और जाता तर दिन में उड़ान भरते हैं। जागरुप टिवी की खास रिपोर्ट